हेलो एबरीबड़ी आज हम अपना मोडर्न हिस्ट्री का कॉंपोनेंट शुरू कर रहे हैं यह फुल वीडियो होगी और हम सब कुछ सक्रैब से स्टार्ट करेंगे यह वीडियो सारे एक्जाम के एस्पेरेंट्स के लिए है अगर कोई कुईरी है तो आप हमारे कमेंट शेक्शन और हमारे टेलीगराम ग्रूप में भी बता सके टेलीगराम ग्रूप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में दिया गया है सो लेट आस स्टार्ट आज से स्टार्ट कर रहे हैं इसमें हम शुरू करेंगे एराइवल ओफ यूरोपियन से इंडिया और यूरोप के बहुत प्राइटरी रिलेशन थे सिंस दा टाइम अफ सिल्क रूट बट इन 1453 कोंस्टेंटिनोपल फैल टू तु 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 एड एशिया साइड पे उनकी मोनोपली हो गई मोनोपली मींस दे वर एलोन इन दा मार्केट और यूरोप की साइड पे इटैलियन से दे वर आलसो एडिंग अडिशनल कोस्ट जे हम वर्ड हिस्ट्री में भी देखेंगे कि कैसे जब किसी रीजिन में एकनोमी फ्लरिश करती है तो कैसे वहाँ पर नए नए कल्चर और आर्ट और फिलोस्पी डवेलप होती है सपेन और पूर्टागाल ने सबसे पहले सी रूट डूंडने के लिए किये कि इंडिया को सपोपर्ट किया था और पॉर्टाइलियों को एक स्टी ब्रयापसर बारी इंडिया की तरफ ना था बर ब्राजिल की उसने कोझ कर दी थी पाइनली जो सबसे पहले पुर्त गाली जो इंडिया में पहुंचने में काम जाब हुआ था वह था वास्कोडे गमा वास्कोडे गमा इंडिया में कैलीगेट में आया था अब एक बहुत ही इंपोर्टन्ट ओब्जिरवेशन है जहां पर जैसे हम ने डिसकस किया कि लैंड रूड तुर्क ने म इंडिया में भी तब मुस्लिम रूलर्स थे एंड डे हैड गूड रिलेशन्स वित तुर्क तो एक हिसाब से ट्रेड पर मुस्लिम मौनिपली थी इसी कारण से जब वास्कोडे गमा इंडिया तो उसका वेलकम एक हिंदू किंग जैमूरीन ने किया था इसके बाद पुर् सिच्वेशन का पूरा फाइदा लिया जब वास्कोडे गमा आया था तो उसने हिसाब लगा लिया था कि इतने चैलेंजिस होने के बाद भी ट्रेड वैनिवीशल है और इसको मौनुपलाइज करके और भी फाइदा कमाया जा सकता है इसलिए पुर्तगाले ने कार्ट जैस सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था इसका मतलब था कि अगर किसी को सी रूट से इंडिया के साथ ट्रेड करना है तो पुर्तगालियों की प्रमीशन लेनी पड़ेगी इसी से एक न्यू इरा स्टार्ट हो गया था इंडियन ओशियन में जो पहले ट्रेड चोटे लेवल पी किया था कि जब तक पुर्तगाली ब्लू बाटर पॉलिसी फॉलो करेंगे देग एंडियन सर्वाइब मेंज अपनी सैटलमेंट्स इंडियन कोस्ट के पास बनाओ बट लेटर हम देखेंगे कि कैसे पुर्तगाली इंटर्नल वाज में इंक्लियूड हुए और सेकिंड क्योंकि साथी को हम देखें के बाद में कि आल ओवर इंडिया वेक इसने बैन किया था नो डाउट साथी वाजा वेरी फॉल्स प्रैक्टिस वट हमारी सुसाइटी ने इसको उपोज गिया था और यह भी एक कारण था पुर्तगालियों का जो वहां पर भीरोद हो रहा था और फर्स्ट जो उसने पुर्तगालियों को इंडियन वूमेंस से मेरी करने को का था इसका एक रीजन था कि पुर्तगाल एक बहुत चोटा देश था और अगर इंडिया में इनको अपने अमबीशन्स को फुल्फिल करना था तो इसके लिए दे नीडिड लार्जर वर्क फ प्रश्ट ना इसका है कि इंपोर्टन काम था कि इसने कैपिटल शिफ्ट की थी तो गोवा इसके बाद हमारा एक और इंपोर्टन गवर्नर इलफांजो डिसूजा इलफांजो डिसूजा के टाइम पे सेंट फ्रांसिस्को जीएविर इंडिया थे आजिए अब देखते हैं कि इंड के आने के इंपक्ट क्या हुए थे सबसे पहले इंडियन ट्रेड पहले अनाम्ड था वो आम्ड हो गया था और दूसरा कि इंडिया में जो पहले मुस्लिम मोनोबली थी ट्रेड पे वो अब खत्म हो गी थी इसके साथ ही हम देखेंगे कि कि जब कोई भी बाहर से सेटलमेंट लेकर आ रहा तो वह अपना अर्किटेक्ट्चर अपना कल्चर अपनी लेंग्वेज शोशल लाज कस्टम ड्रेस फूड सब कुछ लेकर आएगा कुछ इंपोर्टन जहां पर लेके हुए हैं प्लीस नोट हो एक स्टम देखेंगे कि कै लेवर इन टोलरेन्त नेटीव लीफ लीपस नको लगता था कि इंडियन्स और बार्बेरियन और नेक्स्ट इज सी ट्रेड में बैसे भी समान पैरिश होता और पाइसी भी और दीरे इनका द्यान ब्राजल की तरफ ज्यादा हो गया था और ब्राजल की तरफ इन्होंने ज वोट देहेज में दे दिया था ब्रीटिश को डच 1602 में आये थे पहले इनके और ब्रीटिश के बीच लड़ाई चल रही थी बड़ जब फ्रेंच आ गए तो इन्होंने अपनी सारी सैटलमेंट ब्रीटिश को बेच दी थी और इन्होंने एक एक्डिमेंट साइन किया था कि ब्रीटिश इंडिया में रहेंगे और डच इंडोनेशिया में शिफ्ट हो गए इनकी मेजर फैक्टरी दी गई है प्लीज नो डाउन फ्राउम है आगे है ब्रीटिश ब्रीटिश ने 1599 में अपना रीपरजेंटेटिव इंडिया बे दिये था अब आप बताएंगे कि और इसमें क्राउन का भी शेयर रखा था इसमें एक कैच है कि शेयर कुईन खा था ना कि ब्रीटिश क्राउन खा नो डाउट बोथ वर सेम परसन वर डिफरेंट पोजीशन थी क्वीन ने इस्ट इंडिया कंपनी को 15 साल की मोनोपली दी थी बट जेम्स बन ने आके जे इंडेविने टाइम के लिए बढ़ा दी नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि कैसे अकोर्डिंग टू इस्ट इंडिया कंपनी प्रिविलेजिस चेंज होती गई और ट्रेड की शेप और टाइप बदलती रहे अब एक बहुत इंट्रेस्टिंग स्टोरी है ब्रिटिश ने कैप्टन हॉकिंज को मुगल एम्परर के दरवार में बेजा कि ट्रेड में कुछ प्रिविलेजिस मिलें बट एम्परर ने पुर्टगालियों के दबाब में आपकर मना कर दिया तब कैप्टन हॉकिंज ने ब्रिटेंज से नेवल फ्लीट मगवाई और जहां फैक्टरी की परमीशन मागनी थी बिलकुल उसके पास सवाली में पुर्टगालियों को हरा दिया इसके बाद एम्परर ने सूरत में फैक्टरी लगाने की परमीशन दी अब आपको पता चल गया है कि कैसे बंबे मिला कैसे मदरास डिबर्पुआ और कौन से फोर कहां गाए है जो चरनोक ने सूता नती में एक फैक्टरी लगाई थी ब्रीटिश ने लोकल अथोर्टी के साथ ब्रीटिश ने लोकल अथोर्टी से साथ वारे तीन टाउन ले लिये थे जहां पर डवाल्प हुआ था फोर्ट विलियम एंड तलकत्ता यह कुछ इंपोर्टन टर्म है इंटर लूपर्स वो लोक थे जो थे तो इंग्लिश बट दे हैड नो प्रमीशन टू ट्रेड विद इंडिया क्योंकि क्वीन ने मोनोपली तो सिर्फ इस्ट इंडिया कंपनी को दी थी बाकी जो भी इंग्लिश मेंट ट्रेड कर रहे थे इंडिया के साथ दे वर ओल इंटर लूपर्स नेक्स टरम इस कैलिकोस ये एक इंडियन टेक्स्टाइल था इंडिया से जो मेजर एक्सपोर्ट हो था था उसमें ये वह एक दा और इसके साथी बलेक पेपर इसका नाम ये इसलिए पड़ा क्योंकि ये देखने में ऐसा लगता है जैसे शीन्टे पड़े हैं कुछ important terms होती हैं जो बार-बार पूछी जाती हैं हम कोशिश करेंगे कि हम साथ-साथ में इनको discuss करते रहें नेक्स्ट है डेन्स ये बहुत ज़्यदा missionary activities में involved हो गए थे at last इनको भी अपनी सारी settlements ब्रीटिश को बेच कर जाना पड़ा था फ्रेंच वर्दा लास्ट पावर जो इंडिया में आई थी इसको बापिस भुला लिया गया था और फ्रेंच करनाटिक वार में ब्रीटिश ने इनको हरा दिया था इसके बाद बस फ्रेंच पॉंडिचरी माहे यनम और करेकॉल में रह गए थे कुछ इंपोर्टेंट सेटलमेंट्स हैं प्लीज नोट दें फ्रॉम हेर नेक्स्ट इस कि जब ब्रीटिश इंडिया को कॉंक्वेस्ट करना शुरू कर चुके थे उस ताइम पे इंडिया के क्या हलात थे ब्रीटिश ने इंडिया को सेवंटी फिप्टी सेवन से उफीशिली जीतना शुरू कर दिया था और 80-57 तक ये 3-5th of India जी चुके थे और 3-4th of population जब भी सेंटर कमजोर होगा तो रीजिनल पावर उठेंगी तब तब कंट्री अनसेफ होगी दिर बार 3 काइंड ओफ स्टेट इमर्ज एड देट टाइंग फरस्ट हैं ओटोनोमस स्टेट में थी हैदरावार ओटोनोमस थी कि जिन्हों ने अपने आपको डेकलेर कर दिया था कि they are independent बट वो मुगल वाजशा की authority को भी acknowledge करते थी इनमें सबसे पहले है है हैदरावाद हैदरावाद निजाम उल मुल्क चिन क्लिच खान भी कहा जाता और इनको टाइटल दिया हुआ था आसब जहां नेक्स्ट है बेंग दोला और सिराजियों दोला था जिसको पलासी की बैटल में कलाइब नहराया था आवद मोडर्न हिस्ट्री में बहुत ही major role play करता है इसको autonomous बनाना स्टार्ट किया था सादत खान ने और यह autonomous बन गया था सब्दर जंग के नीचे यह autonomous बन गया था अंडर सब्दर जंग हम next discuss करेंगे कि सूजाओ दुला शाह आलम सेकेंड एडमीर कासिंग यह तीनों थे जिनके साथ होगी बैटल ओबकसर और यह तीनों हा रहेंगे बैटल ओबकसर में और जहां से शुरू होगा ब्रिटिज कॉंक्वेस्ट सही तरीके से इन पे लगाए जाएगी ट्रीटी ओफ अलाहवाद जो मोगल एंपरर को पेंचन बना देगी ब्रिटिश का एक सेकेंड काईड ओफ स्टेट थी इंडिपंडनच्ट स्टेट जन्होंने अपने आपको इंडिपंड़न डिकलेर कर दिया था इनमें एक तो था मैसूर मैसूर ने अपने आपको मैसूर करे थी हिंदू बोडियार डाइनेस्टी बट उनके कमांडर हैदर अली जो बहुत ही जैदा अमबीशियस था उसने उनको रिप्लेस करके अपना एक एमपायर खड़ा किया था और इसके बाद उसको सक्सीड किया था टीपू ने टीपू ने भी बहुत सारी बैटल्स लड़ी थ इसके साथ ही और एक चोटी सी स्टेट थी त्रावन कोर त्रावन कोर ने ब्रेटिश शेट ट्रीटी साइन कर ले थी क्योंकि इसको डर रहता था कि माईसूर इस पे अटैकर देगा थर्ट टाइप थी रैवल ग्रूप रैवल ग्रूप में सबसे पहले हैं मराथास दे एंस सेवाजी महराथ और देन इनगो फोलूफ यह था शंपा जी देन रहा भी देन साहू पट प्र शलोली स्लोली जैसे जैसे चत्रवती की पार्वर्स कम होते गए पेशवा पावर वह रहते गए इनीशली पेशवाज वर नोड घर्रीटरी पट जब पेशवाज की देखेंगे कि पेशवा ने मराठ्था चीव से डरके ही इंगलीज चेर ट्रीटी की थी कि यह कुछ इंपोर्टन्ट पेशवा दिये गए हैं सबसे पहले हैं बाला जी विश्वनाथ देन बाला जी बाजी राओ बाला जी बाजी राओ के टाइम पे हुई थी पानी पत्की थर्ड बैटल और जी मराठ्थाओं के लिए बहुत ही डिजास्ट्रस बैटल थी इसमें उनको बहुत ही बुरी तरहं से हारना पड़ा था और उनका जो शपना था इंडिया पे एक बहुत बड़ा मराठ्था उसके बाद है मादव राव वन नराइन राव को उसके ही बाई ने राव ने नराइन राव को उसी के बाई रगुनाथ राए ने मार दिया था और उसने ब्रिटिस ए ट्रीटी कर ली थी अंगेंस्ट अधर मरठा पावर्ज यह हम सारा कुछ डिटेल में देखेंगे जब हम मराथाज की हिस्ट्री करेंगे नेक्स्ट रेवल स्टेट है जाट जाटों को लीड कर रहे थे सूजामल और उनके साथ है अफगान्स अफगान्स में दो ग्रूप्स थे एक ता अली महमेद रोहिल खंड के और दूसरे थे एहमद खान फारूप खावाद के नेक्स्ट रेट है पंजाब जब गुरू गोविन सिंग जी ने खालसा पंद की स्थावना की थी तो उसके बाद में एक वारियर क्लास त्यार होगी थी पंजाब में तो उन्होंने तब से अपनी एक स्ट्रगल शुरू कर दी थी इंटिपेंडेंस को लेकर मुखलों के खिलाब और जिसको आगे लेके बाबा बंदा सिंग बहादर अल्टिमेटरी महराया रंजी सिंग कामजाब हो गए एक बड़ा सिख एमपाइर क्रेट करने में बृटिश के भी समय बीच में सब के बार में हम आगे पड़ेंगे ज़िस से बीक और बृते जाएंगे फ्लीज लाइक शेर एंड रिकमेंड झाल झाल